नमस्कार दोस्तों, मैं आपकी दोस्त रिसिता फिर से हाजर हूँ एक और नई जानकारी के साथ। आज हम बात करेंगे कम्प्यूटर के सबसे महत्वपूर्ण हिस्से के बारे में, जिसे मदर्बोर्ड कहा जाता है। मदर्बोर्ड कम्प्यूटर का एक ऐसा भाग है, जो बाकी सब ही हार्डवेर को आपस में जोड़ता है। मदर्बोर्ड के कुछ प्रमुख घटकों के बारे में, यह वह जगह है जहां प्रोसेसर, CPU, फिट किया जाता है। CPU आपके कम्प्यूटर का मस्तिश्क होता है, जो सभी प्रकार के निर्देशों को प्रोसेस करता है। उदाहरण, यह वैसे ही है जैसे कार में इंजन, जो कार को चलाने के लिए सारी ताकत देता है। B. RAM Slots Motherboard पर RAM Slots होते हैं, जहां आप RAM, Random Access Memory को जोडते हैं। RAM आपके कम्प्यूटर की अस्थाई मेमरी होती है, जो आपके द्वारा किये गए कामों को तुरंट स्टोर करती है। उदाहरन, जैसे जब आप कार में गियर बदलते हैं, तो RAM वैसा ही तुरंट एक्षन करती है, आपके कम्प्यूटर में काम को तेजी से करने में मदद करती है। C. Power Connectors Power Connector Motherboard को बिजली देने के लिए यह कनेक्टर इस्तिमाल होते हैं, यह कम्प्यूटर को चालू रखने के लिए बिजली सप्लाई करता है। उदाहरन, बिजली के बिना कम्प्यूटर वैसे ही बंद हो जाएगा जैसे कार बिना बैटरी के नहीं चल सकती। D. Expansion Slots Motherboard पर कुछ अतिरिक्त Slots होते हैं, जहां आप Graphics Card, Sound Card या अन्य Expansion Cards जोड सकते हैं। इससे आपके कम्प्यूटर की क्षमता बढ़ जाती है। उदाहरन, यह वैसा है जैसे कार में अतिरिक्त फीचर्स जोडना, जैसे Navigation System या Music System तीन Motherboard के प्रकार, Motherboard कई प्रकार के होते हैं, जैसे A. ATX, ATX यह सबसे सामान्य और बड़े आकार का Motherboard है, जो Desktop कम्प्यूटर में उप्योग होता है। यह बहुत सारे Ports और Slots के साथ आता है। B. Micro ATX, Micro ATX यह थोड़ा छोटा होता है, लेकिन इसमें लगभग सभी फीचर्स होते हैं, जो एक ATX Motherboard में होते हैं, यह छोटे कम्प्यूटर के लिए उप्योगत होता है। C. Mini ITX, Mini ITX यह सबसे छोटा Motherboard होता है, जिसका उप्योग छोटे Computer System या Home Theater PC में किया जाता है। 4. BIOS UEFI Motherboard में BIOS, Basic Input Output System या UEFI, Unified Extensible Firmware Interface होता है, जो कम्प्यूटर के सभी हार्डवेर को चेक करता है, और यह सुनिश्चित करता है कि कम्प्यूटर सही तरीके से शुरू हो। उदाहरण, यह वैसे ही है जैसे कार में Engine को स्टार्ट करने से पहले सारे सिस्टम की जांच करना। 5. Input Output Ports Motherboard में कई प्रकार के Ports होते हैं, जैसे USB, HDMI, Alien और Ondio Ports, जो बाहरी उपकरनों, जैसे Keyboard, Mouse, Monitor, को कम्प्यूटर से जोडने में मदद करते हैं। उदाहरण, जैसे कार में कई प्रकार के Ports होते हैं, जैसे Music System के लिए Onyx या Charger लगाने के लिए USB Port 6. Chipset Motherboard में Chipset होता है, जो CPU और अन्य हिस्सों के बीच जानकारी को स्थानांतरित करने का काम करता है। ये कम्प्यूटर के प्रदर्शन को बहतर बनाने में मदद करता है। उदाहरण, ये वैसे ही काम करता है जैसे कार में Gear System, जो Engine और टायरों के बीच समनवय करता है। 7. Cooling System Motherboard और CPU को ठंडा रखने के लिए Fan या Hit-Sync का इस्तिमाल किया जाता है। ये सिस्टम के ज्यादा गरम होने से बचाता है। उदाहरण, जैसे कार में Engine को ठंडा रखने के लिए Cooling System होता है, वैसे ही Motherboard को भी ठंडा रखने की जरूरत होती है। निशकर्ष Motherboard एक Computer का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा होता है, जो सभी घटकों को आपस में जोड कर उन्हें सही तरीके से काम करने में मदद करता है। यह Computer की गती और क्षमता को भी निरधारित करता है। अगर आपको यह जानकारी उपयोगी लगी हो, तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सबस्क्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मैं आपकी दोस्त रिसिता, जल्द ही एक नई और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ फिर मिलूंगी। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें, नमस्कार।